अगर आपके भी फ्रिज में सब्ज़ी ख़त्म हो गई है और आप सोच रहे हैं कि क्या बनाएँ, तो इससे ज़्यादा बेहतरीन और टेस्टी सब्ज़ी आपको नहीं मिलेगी। तो आज मेरे फ्रिज में सब्ज़ियाँ ख़त्म हो गई थी क्योंकि सैटरडे संडे मैं शॉपिंग नहीं कर पाई, तो उसकी वजह से मेरे फ्रिज में सब्ज़ी नहीं थी, सिर्फ टमाटर थे। तो मैंने टमाटर लेके बहुत ही सुपर डिलीशियस सी सब्ज़ी बनाई। हेलो दोस्तों, नमस्ते। तो चलिए बनाते हैं सुपर डिलीशियस सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के बेसन ले लिया है। बेसन को मैंने छन्नी में इसलिए डाला है ताकि इसमें जो गंदगी होगी वो भी निकल जाएगी। प्लस मेरे बेसन में इस बार मैं मार्केट से खुला बेसन लेके आई थी तो उसमें थोड़ी गुलठियाँ आ गई, तो ये भी छन जाएँगी। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, जिससे कि बहुत अच्छा कलर आएगा। अब यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हींग ले ली है, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच यहाँ पे कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डाल देंगे और साथ ही साथ एक चम्मच अजवाइन को इस तरीके से हाथों से रगड़ के डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे इसमें। और फिर यहाँ पे एक चम्मच भर के मैं राई का तेल यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी घी या तेल यूज़ कर सकते हैं। अब थोड़े से खटास के लिए आधा चम्मच मैंने हाथ में ही लेके इसमें आमचूर पाउडर डाल दिया है। अब सारे मसालों को अच्छे से बेसन के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी फ्लेवर रहेगा वो हर जगह मिलेगा। फिर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। इसमें एक से दो चम्मच पानी की ज़रूरत पड़ी और बेसन पूरा अच्छे से मिक्स हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं बेसन को गूँथ लिया, ये थोड़ा चिपक रहा है तो हाथों में तेल लगा लें। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में दो कप के करीब पानी चढ़ाएँगे और ढक के रख देंगे। अब यहाँ पे हम बेसन ले लेंगे और जितने साइज़ के जैसे आपको बनाने हो बेसन के लंबे लंबे टुकड़े, वैसा आप इसमें कट कर लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इस तरीके से गोल गोल बना रही हूँ, आप चाहें तो कैसा भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ बेसन के गट्टे बनाने के लिए मैंने ये अच्छे से हॉट डॉग टाइप्स का बना लिया है, ये बिल्कुल सेम ऐसे ही लग रहा है। और फिर यहाँ पे पानी भी उबल चुका है तो ये हम पानी में डाल देंगे और बस थोड़ी देर तक इनको पकने देंगे जब तक कि ये बिल्कुल सख्त नहीं हो जाते हैं। अब इसका मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे एक कटोरी भर के मैंने गाढ़ा दही लिया है, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच यहाँ पे मैंने गरम मसाला यूज़ किया है, एक चम्मच धनिया पाउडर या एक चम्मच से ज़्यादा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे क्योंकि उसके अंदर भी नमक है तो उसी हिसाब से डालें। और ढेर सारा कसूरी मेथी डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से मसाला बना के अगर ये सब्ज़ी बनाएंगे तो ना खाने वाले भी उंगलियां चाट चाट के खाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो मसाला भी मिक्स करके रख दिया, थोड़ा सा सेट हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे ये गट्टे भी अच्छे से पक चुके हैं, देखिए एकदम टाइट हो गया है। तो अभी हम इसका मसाला बनाएंगे जो हम डालेंगे इसमें प्याज, लहसुन, मिर्ची, अदरक। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो पूरी तरीके से स्किप कर दीजिए, क्योंकि हमने जो दही का मसाला बनाया वो भी बहुत गाढ़ा हो जाता है सब्जी में। अब जब तक मसाला तो हमने पीस लिया है और ये ठंडे हो चुके थे तो इनके छोटे-छोटे पीस कट कर लेंगे, या आप जैसा पसंद करते हैं उस तरीके से आप कट कर लीजिए। तो मैंने थोड़े गोल-गोल, थोड़े इस तरीके से लंबे साइज़ में डाले, जिससे कि बहुत सब्ज़ी दिखने में अच्छी लग रही थी। और इनके ऑफिस में तो सबने चाट चाट के खाई। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिया था, क्योंकि ये बिल्कुल बहुत ही नए अंदाज में मैं बना रही हूँ। तो थोड़ा सा इनको हल्का सा इनको फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो हल्का सा तेल डाल के रोस्ट कर सकते हैं, या आप ऐसे भी डाल सकते हैं, बट अगर इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा नया फ्लेवर आएगा और बहुत ही सब्ज़ी टेस्टी लगेगी। और ये फ्राई करने के बाद अब इसमें ऐसे ही थोड़ा सा प्याज और इस तरीके की धनिया, मिर्ची, चाट मसाला डाल के ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पे तेल में मैंने एक चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच मैंने हींग डाल दी है। फिर जो मैंने प्याज, लहसुन, मिर्ची, अदरक का पेस्ट रखा था वो भी इसमें डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और तब तक इसको पकाना है जब तक कि ये अच्छा सा कलर ना आ जाए गोल्डन कलर का। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से अभी देखिए थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा है, पकने लगा है। तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर, क्योंकि इसका तेल भी निकलने लगा है। तो यहाँ पे टमाटर देखिए पीसते समय मिक्सर धोखा दे गया और यहाँ पे एकदम बारीक पेस्ट नहीं तैयार हुआ। तो ये टमाटर को भी प्याज लहसुन के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और तब तक भूनेंगे कि जब तक तेल सेपरेट नहीं हो जाता। तो देखिए यहाँ पे तेल भी निकलने लगा। तो जो हमने दही में मसाले डाल के पेस्ट तैयार किया था वो सारा इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और फिर अच्छी तरीके से इसको भूनेंगे जब तक कि इससे कच्चापन निकल नहीं जाता और बहुत अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको अच्छी तरीके से मैं भून रही हूँ और थोड़ी देर में ढक के इसको पकाऊंगी। अरे मैं ठक बोल रही हूँ। तो ये देखिए ये तेल कितना अच्छे से सब्जी पक के बाहर आने लगा है और देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है। तो जो जार था उसको मैंने आधा कप धुल के डाला और मुझे थोड़ा सा मैंने इस तरीके से मिक्स किया तो मुझे गाढ़ा लगा, तो मैंने एक कप पानी इसमें और ऐड कर दिया। आपको जितना पतला या गाढ़ा चाहिए आप उस हिसाब से पानी ऐड कर दीजिए, क्योंकि क्या है मैं इसमें अभी गट्टे डालूँगी तो गट्टे पानी सोखते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा ग्रेवी पतली ही रखें ताकि बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो। अब इसको ढक के हम थोड़ा सा पकाएंगे जब तक कि अच्छा सा इसमें उबाल नहीं आने लगता। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एकदम उबल गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो गट्टे हमने तैयार करके रखे वो इसके अंदर डाल देंगे और बस लो फ्लेम में एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए सब्जी यहाँ पे हमारी डन हो गई। थोड़े से धनिया पत्ता डाल के इसको सर्व करेंगे। मेरे पास धनिया पत्ता नहीं था तो मैंने इसको ऐसे ही सर्व किया। और ये सब्जी बहुत ही डिलीशियस लगती है, बहुत ही यमी लगती है।
एक बार इसको आप अपने घर पे ट्राई कीजिए, देखना हर त्यौहार और जब भी आपके फ्रिज में सब्ज़ी नहीं होगी यही बनाना पसंद करते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना।